Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
दिल्ली के मुख्यमंत्री को भी गिरफ्तार किया गया 21 मार्च को। लगातार उनकी जुडिशल कस्टडी अब बढ़ रही है और इस बीच लगातार उनकी पार्टी ये कह रही है कि तिहाड़ जेल के अंदर मुख्यमंत्री के साथ कोई हादसा हो सकता है, इंसुलिन नहीं दी जा रही है।
देखिए किस तरीके से एक षड्यंत्र के अंतर्गत लोग इनके सीनियर लीडरशिप को अरेस्ट किया गया। अभी तक ना आपके सामने, ना मेरे सामने, ना कोर्ट के सामने कोई एक तथ्य और सत्य उन्होंने दिया है। बार बार ये कहते हैं हमारे, हमें इनकी गिरफ्तारी इसलिए चाहिए क्योंकि हमें लिंक साबित करना है। कौन सा लिंक? डेढ़ साल से ऊपर हो गया, क्या लिंक आप साबित करने में नाकामयाब रहे हैं इसके? और उसी की आड़ में आपने उनको हिरासत में रखा हुआ है। आप चाहते हैं उनके इंसुलिन खत्म हो जाए, आप चाहते हैं कि वो हिरासत में रहें, उनको खाना उनके घर का नहीं दिया जाए। एक अगर डायबिटीज़ पेशेंट वो बता रहे हैं हमने आपको, तो उनका जो भी मेडिकेशन होना चाहिए वो होना चाहिए। और दुर्भाग्यपूर्ण है अगर उनका मेडिकेशन नहीं होने देंगे। तो ये साजिश दिख रही है कि चाहते हैं किसी तरीके का उन पर हानि आए और ये अवसरवादी जो लोग हैं भारतीय जनता पार्टी के, उसका फ़ायदा उठाएं।
अच्छा, प्रधानमंत्री ने एक रैली के दौरान इंडिया अलायंस पे हमला बोलते हुए ये कहा कि विपक्ष का नेता कौन है ये अभी तक नहीं पता चल पाया है।
मैं फिर भी कहूँगी और बार बार दोहराऊंगी, विपक्ष के जो अगर आप अलायंस देखेंगे उसमें कितने सिटिंग चीफ मिनिस्टर्स हैं और सारे सिटिंग चीफ मिनिस्टर्स पॉपुलर हैं, फॉर्मर चीफ मिनिस्टर्स हैं जो पॉपुलर रहे हैं और वो सक्षम हैं कि अगर उन्होंने राज्य चलाए हैं देश भी चला सकते हैं। खुद ये मुख्यमंत्री से प्रधानमंत्री बने हैं। तो मैं यही कहूँगी एटलीस्ट हमारे यहाँ पे इतने तो लीडर्स हैं जो ये जिम्मेदारी निभा सकते हैं। आपकी अलायंस में अगर कोई झूठा ये भी इरादा दिखा दे कि प्रधानमंत्री की कुर्सी पाना चाहता है, उनको रिटायर कर देंगे, ये उनकी हालत है। तो लीडरशिप ऐसे नहीं होती है और नेतृत्व हमारा अमेरिकन स्टाइल ऑफ इलेक्शन नहीं है, हमारा यूके स्टाइल ऑफ इलेक्शन है, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है, जहाँ पे एमपीज चुनते हैं कौन उनका प्रधानमंत्री बनेगा और एमपीज को कौन चुनता है, जनता चुनकर भेजती है।
एक करप्शन पे भी एक सवाल मैं आपसे ज़रूर लेना चाहूँगी, क्योंकि आप लोग ये कहते हैं कि करप्शन के खिलाफ आप लोग अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। जो अगर 2024 की लोकसभा लोकसभा चुनावों में जो मुद्दे हैं उसमें आपने भ्रष्टाचार एक मुद्दा उठाया। उधर से अगर बीजेपी की बात करें तो बीजेपी ये कह रही है कि इंडिया अलायंस जो है ये भ्रष्टाचारियों का गठबंधन है।
<laughs> बीजेपी ना एक वैक्यूम क्लीनर बन गई है। उद्धव जी कहते हैं ये वैक्यूम क्लीनर है जो दूसरों के भ्रष्टाचार का, का, का आरोप लगाते थे, फिर उनको वैक्यूम क्लीनर से अपनी तरफ ले लेते हैं और फिर उनको क्लीन चिट दे देते हैं। अब अजीत पवार क्या थे? सत्तर हज़ार करोड़ के भ्रष्ट इंसान कहा का, कहा गया था, सिंचाई घोटाले में फंसे हुए थे, उनको भ्रष्ट से उनको वो कर दिया, भ्रष्ट मुक्त कर दिया। फिर आप देखिए हिमंत बिस्वा शर्मा हैं, फिर आप देखिए प्रफुल्ल पटेल हैं। अब मैं आपको इतने अनगिनत नाम बता सकती हूँ महाराष्ट्र के अंदर ही अंदर, पर मैं वो उन सब का हवाला छोड़िए।
खुद इंडियन एक्सप्रेस की इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी आई थी जहाँ पे कहा था 25 लोग जो लीडर्स ऐसे हैं जो बीजेपी में जिन्होंने हाथ बीजेपी का थामा है वो गीदड़ लोग हैं जो ये लड़ाई नहीं लड़ सकते हैं, जैसे हेमंत सोरेन जी डट के लड़ रहे हैं, जैसे अ, अ, हमारे अरविंद Kejriwal जी लड़ रहे हैं। ये वो गीदड़ लोग हैं जिन्होंने इन लोगों के साथ बैठना कबूल किया पर जेल जाना कबूल नहीं किया, सत्य के सत्य की लड़ाई लड़ना कबूल नहीं किया। तो 25 में से 23 का तो क्लीन चिट दे दी गई। तो आप क्या भ्रष्टाचार की बात करें? अगर कोई भ्रष्टाचार युक्त पार्टी हो गई है तो बीजेपी हो गई है, और वो दूसरों पे आप भ्रष्टाचार का आरोप मत मढ़िए, क्योंकि आपने हमारी पार्टियों में वैक्यूम क्लीनर चलाकर उन भ्रष्टाचारियों को अपनी तरफ बिठा लिया है।